नमस्ते दोस्तों तो हम शुरू करने जा रहे हैं हमारे मॉड्यूल इनिशिएटिव एंड एंटरप्राइजिंग का एक नया भाग। तो पिछले भाग में हमने दो शब्दों का भरपूर इस्तेमाल किया। वो दो शब्द थे फ़ंक्शन और पर्पस। तो इस भाग में हम जानेंगे कि ये जो दो शब्द हैं, फ़ंक्शन और पर्पस, इनके बीच का अंतर क्या है। तो इन दोनों टर्म्स के बीच का बेसिक डिफरेंस समझते हैं। देखते हैं कि दोनों का मतलब क्या है। तो फ़ंक्शन का शाब्दिक अर्थ है कार्य और पर्पस का शाब्दिक अर्थ है उद्देश्य। The kind of action or activity proper to a person, thing or institution is called function. तो जब कोई व्यक्ति या कोई वस्तु या कोई संस्था द्वारा कोई काम किया जाता है या कोई गतिविधि की जाती है तो उसको फ़ंक्शन कहते हैं। और जिस कारण से वह गतिविधि की जाती है उसे पर्पस कहते हैं। यानी कि कोई एक्टिविटी करके आखिर हम अचीव क्या करना चाहते हैं, वो उस एक्टिविटी का पर्पस है। The reason for which an action or activity is done is called purpose. तो इस शब्द का शाब्दिक, इन दोनों शब्दों के अर्थ, शाब्दिक अर्थ समझने के बाद साथ साथ इनकी डेफिनेशन समझने के बाद, इसे बेहतर समझ पाने के लिए आइए कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। The function of a pharmaceutical company is to manufacture and sell medicines. <clears throat> What is the purpose of the company? अब जैसे कोई फार्मास्यूटिकल कंपनी है, यानी जो कंपनी दवाइयाँ बेचती है, तो उसका फ़ंक्शन तो दवाइयाँ बनाना है, पर उस कंपनी का दवाइयाँ बना के उद्देश्य क्या है, क्या गोल है जिसको वो प्राप्त करना चाहती है दवाइयाँ बनाकर। हो सकता है कि वो दवाइयाँ बनाकर लोगों को बेहतर मेडिकल केयर प्रोवाइड कराना चाहती हो, ये भी उसका लक्ष्य होता है, हो सकता है, या सस्ती और कारगर दवाइयाँ बनाना उनका लक्ष्य हो। अब ये तो हुए सोशल वेलफेयर वाले लक्ष्य जिसके अंदर समाज का भला हो रहा है। इसके अलावा उस कंपनी का उद्देश्य हो सकता है बहुत अच्छा टर्नओवर कमाना या फिर बहुत भारी मुनाफा कमाना। अब एम्प्लॉय से ये फार्मास्यूटिकल कंपनी चाहेगी कि वो अपनी अपनी निर्धारित रिस्पॉन्सिबिलिटीज तो निभाएँ ही, राइट, पर इन रिस्पॉन्सिबिलिटीज के ज़रिए सिर्फ़ दवाइयाँ बनाने के फ़ंक्शन में ही सपोर्ट ना करें, परंतु ऐसे इनिशिएटिव्स भी लें जिनसे कि कंपनी का जो भी पर्पस है, जैसे कि मान लीजिए सस्ती और बेस्ट क्वालिटी दवाइयाँ बनाना, वो भी अचीव हो। ऐसे इनिशिएटिव लेने वाला एम्प्लॉय ही कंपनी का बेस्ट एम्प्लॉय बन पाएगा।
अगला एग्ज़ाम्पल है एक रेस्टोरेंट का। इसी तरह रेस्टोरेंट के बिज़नेस के बारे में भी सोचिए। एक रेस्टोरेंट का काम है खाना बनाना और उसको बेचना, पर उसका पर्पस यानी कि खाना बनाकर उसका उद्देश्य क्या हो सकता है? बस ये रेस्टोरेंट अपने एम्प्लॉयज़ से यही चाहेगा कि वो अपने वर्क प्लेस के अंदर जो भी फ़ंक्शंस कर रही है, वो ऐसे करे कि वो उसके पीछे के पर्पस को समझे और उसकी बिग पिक्चर को अचीव करने में हेल्प करे। सिमिलरली एक कार मैन्युफैक्चरर के बारे में सोचिए। एक कार मैन्युफैक्चरर का फ़ंक्शन तो हम सबको पता है, गाड़ियाँ बनाना। पर अब आप सोचिए कि उसका पर्पस क्या हो सकता है। उसका पर्पस हो सकता है बेस्ट क्वालिटी कार्स देना, गाड़ियाँ कमा के एक अच्छा नाम बनाना ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज़ में अपना, या फिर सस्ते दामों पे गाड़ियाँ बेचना, या फिर बहुत अच्छा टर्नओवर कमाना। तो ये डिफरेंस है फ़ंक्शन और पर्पस का। ऐसे ही एक एयरलाइन के बारे में सोचिए। एक एयरलाइन जो कि लोगों को हवाई मार्ग से एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाने में मदद करती है, उसका ये कार्य करने के पीछे पर्पस क्या है? बस उसी पर्पस को समझना और कंपनी की मदद करना उस बिग पिक्चर को अचीव करने में, ये इनिशिएटिव के ज़रिए ही होता है। और एक बात, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि किसी बिज़नेस या किसी ऑर्गेनाइजेशन का एक ही पर्पस हो, उसके एक से ज़्यादा पर्पसेस भी हो सकते हैं। पर ये ध्यान में रखें कि जब भी किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम किया जाए तो अपने वर्क प्लेस पर खुद को एक एसेट के रूप में प्रूव करने के लिए ज़रूरी है कि आप काम के से क्या असर पड़ रहा है, जो काम आप कर रहे हैं उससे असर क्या पड़ रहा है, ये ज़रूर देखें। कंपनी के गोल्स उससे अचीव हो रहे हैं या नहीं, और उन पर्पसेस को बेटर अचीव करवाने के लिए आपको अपने फ़ंक्शंस या on a larger picture company को अपने फ़ंक्शंस को कैसे इम्प्रूव करना चाहिए, ये सोचकर आपको काम करना चाहिए। और ऐसी फॉरवर्ड थिंकिंग ही किसी नॉर्मल वर्किंग एम्प्लॉयज़ को आ, किसी ऐसे एम्प्लॉय से जो कि इनिशिएटिव और एंटरप्राइजिंग को समझता है उससे भिन्न बनाती है। और ऐसे ही एम्प्लॉयज़ कंपनी चाहती भी है। तो इस भाग के लिए इतना ही। आइए देखें कि अगले भाग में हम इनिशिएटिव और एंटरप्राइजिंग से जुड़ी क्या बात करने जा रहे हैं। तो अगले आने वाले भागों में हमारे टॉपिक्स रहेंगे 12 ways to take more initiatives, जहाँ पर हम डिस्कस करेंगे वो तरीके जिनका इस्तेमाल करके हम वर्क प्लेस पर ज़्यादा इनिशिएटिव्स ले सकते हैं।
इसके बाद हम बात करेंगे कम्युनिकेटिंग इनिशिएटिव्स के बारे में, जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह से आप पहल करना चाहते हैं और उस दिशा में कदम बढ़ा रहे हैं, ये बात आप अपने कलीग्स तक, अपने सीनियर्स तक पहुँचा सकते हैं। यानी कि आप इनिशिएटिव ले रहे हैं, आप इनिशिएटिव लेने के लिए तत्पर हैं, आप इस बात को कम्युनिकेट कर रहे हैं। तो इस भाग के लिए इतना ही। अगले भागों में हमारे साथ जुड़े रहिएगा। धन्यवाद।